और ये एक बड़ी चुनौती भी है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पंद्रह दिन के भीतर ही दूसरी बार एक बार फिर बंगाल दौरे पर होंगे, भले ही कुछ योजनाओं से जुड़ी सौगात लेकर वो बंगाल पहुंच रहे हैं। अमित सिंह हमारे सहयोगी हल्दिया में मौजूद हैं, जहां प्रधानमंत्री कुछ देर बाद पहुंचने वाले हैं। अमित, ये वही इलाका है जिस इलाके से आते हैं शुभेंदु अधिकारी, TMC छोड़कर बीजेपी में आए थे, लेकिन ये वही इलाका है पूर्वी मिदनापुर का जहां पर बीजेपी की वो पैठ नहीं जो वो लोकसभा चुनाव में दूसरे इलाकों में बना पाई थी। क्या इसीलिए भी अपनी धार और तेज करने के लिए फोकस करते हुए, केंद्रित करते हुए इस जगह ये रणनीति बनाकर कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं?
जी बिल्कुल, ये ये जो कार्यक्रम है ये भारत सरकार का कार्यक्रम है और ये तय सीमा पर ये ये कार्यक्रम किया गया है। और अगर बात करें शुभेंदु अधिकारी की तो शुभेंदु अधिकारी यहाँ के लोकल नेता हैं, यहाँ के लोगों के चहेते नेता हैं। और इस और और कहीं ना कहीं जिस तरीके से हमने 2019 लोकसभा चुनाव में देखा था कि बीजेपी कई जगहों पर जो है वो अपना पोलिंग एजेंट तक नहीं बैठा पाई थी, लेकिन उसके बावजूद जो लोगों का समर्थन, जो पश्चिम बंगाल की जनता ने का समर्थन बीजेपी को मिला था, उस वजह से वो वो TMC के वोट बैंक में सेंध लगा लगाने में कामयाबी हासिल हुई थी। और जो TMC के आला नेताओं ने, खासतौर से Mamata Benarjee ने खुद ये सोचा भी नहीं था कि इतना हद तक TMC बीजेपी जो है वो आगे बढ़ जाएगी। लेकिन आज जिस तरीके से हल्दिया में आज ये, ये कार्यक्रम है, और मैं एक तस्वीर आपको दिखाना चाहता हूँ, ये तस्वीर सब कुछ बयां करता है। पूर्वी मिदनापुर ये गढ़ था, ये गढ़ था, ये गढ़ था TMC का।
जी
और यहाँ पर आप देखिए ये जो पूरी पूरा सड़क है, ये सड़क गेरुआमय हो चुका है और आपको जिधर भी देखेंगे केवल बीजेपी के कार्यकर्ता ही दिखेंगे, नरेंद्र मोदी की तस्वीरें दिखेंगे। तो तैयारियां यहाँ पर जो जोरों पर थी, ये बीजेपी के, के, के जो कार्यकर्ता हैं उन्होंने ये झंडे लगाए हैं। तो दूसरी तरफ एक और तस्वीर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो अधिकारी हैं बीपीसीएल के, भारत पेट्रोलियम के, वो लगातार यहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए हैं।
जी
और यहाँ पर देखिए किस तरीके से यहाँ पर सुरक्षा के इंतजाम यहाँ पर किए गए हैं लगातार यहाँ पर आप
और ये जो तस्वीरें अमित आप दिखा रहे हैं, ये अब कुल मिलाकर बीजेपी के कार्यकर्ताओं के लिए तो उत्साह बढ़ाने वाली है ही, ये नजर ही आ रही है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महज पंद्रह दिन के भीतर दूसरी बार एक बार फिर बंगाल के दौरे पर हैं, लेकिन उससे पहले पीएम असम की झोली में तोहफे भी डालने वाले हैं, असम भी जाने वाले हैं। असोम माला का तोहफा असम को वो देने वाले हैं, एक ऐसी परियोजना जिसमें हर जिले की सड़कों को स्टेट हाईवे से जोड़ने का काम और तेजी से आगे बढ़ेगा। लेकिन तोहफों की बरसात एक के बाद एक असम ही नहीं बंगाल पर भी होगी और इन दोनों ही राज्यों में बहुत जल्द चुनाव के भी ऐलान होने वाले हैं। गांव और कस्बों को नेशनल हाईवे से जोड़ने वाली चाहे असोम माला परियोजना हो या फिर बंगाल को भी दी जाने वाली हल्दिया में तेल और गैस पाइपलाइन की वो सौगात जिसे लेकर बीजेपी खासतौर पर उत्साहित है। अमित हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हैं। अमित, हल्दिया के जिस कार्यक्रम को लेकर आज तमाम तैयारियां यहां चल रही है, पूर्वी मिदनापुर का ही वो इलाका है हल्दिया जहां पर आज PM Modi को पहुंचना है, लेकिन इसी पूर्वी मिदनापुर से आते हैं शुभेंदु अधिकारी और अब क्योंकि वो बीजेपी के पाले में हैं, क्या एक संदेश देने की कोशिश भी जनता तक होगी कि बीजेपी के साथ अगर आप हैं तो जो डबल इंजन की बात बीजेपी बार-बार करती रही है, कुछ ऐसे ही आसार और संकेत फिर यहां से कहे जाएंगे, दिखाए जाएंगे?
जी हाँ बिल्कुल, बीजेपी के तरफ से चाहे वो जितने भी बड़े नेता हो वो लगातार कहते रहे हैं और खुद जो प्रधानमंत्री आज यहाँ पर ये पहुंचेंगे, ये हालांकि भारत सरकार का ये कार्यक्रम है, लेकिन ये जो यहाँ से एक तस्वीर पेश करने की कोशिश होगी विकास का, की तस्वीर और पूर्वी मिदनापुर में और पूरी पूर्वी मिदनापुर के लोगों को ये बताने की ये कोशिश होगी कि अगर बीजेपी है तभी विकास है और यहाँ पर इस क्षेत्र का विकास जो है वो बीजेपी के द्वारा ही हो सकता है। ये कोशिश होगी बीजेपी के नेता अब ये, ये लगातार ये जैसे ही प्रधानमंत्री परियोजनाओं का, का शुभारंभ करेंगे, 190 करोड़ द्वारा बनाई गई जो फ्लाईओवर है NH National Highway Authority of India ने जो बनाया है, वो जैसे ही उसका उद्घाटन कर देंगे, उसके बाद जाहिर तौर पर बीजेपी के नेता जो है ये बातें कहना शुरू कर देंगे। तो वहीं दूसरी तरफ ये पूर्वी मिदनापुर का जो इलाका है और यहीं से फिर नंदीग्राम भी है, अब प्रशांत आपको बता दूं, और यहीं से शुभेंदु अधिकारी ने ऐलान किया था सबसे पहले कि वो चुनाव लड़ेंगे।
बिल्कुल
ये उनका गढ़ माना जाता है, यहाँ के चहेते नेता हैं शुभेंदु अधिकारी और Mamata Benarjee ने यही से कहा हुआ है कि वो भवानीपुर के अलावा नंदीग्राम से भी चुनाव लड़ेंगी और, और, और उसके बाद से कहीं ना कहीं एक मैसेज देने की यहाँ पर कोशिश होगी।
जी, इसीलिए तो ये और ज्यादा तेज होता घमासान भी दिखाई दे रहा है अमित, क्योंकि यहां अब चुनौती और ज्यादा है, ना सिर्फ TMC के लिए बल्कि बीजेपी के लिए भी, और इसीलिए भी अब एक परिवर्तन की बात बीजेपी की ओर से कही जा रही है। और बाकायदा पश्चिम बंगाल में बीजेपी ने एक परिवर्तन यात्रा की भी शुरुआत कर दी है। कल ही नदिया जिले के नवद्वीप से शुरू की गई है यह परिवर्तन यात्रा। दावा यह किया गया कि बंगाल में बदलाव होगा और इस यात्रा का बड़ा योगदान उसमें होगा, जिसका आगाज TMC के राज का अंत हो रहा है इस यात्रा के जरिए। यह दावा बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने किया और उनकी अगुवाई में इस यात्रा की शुरुआत कल हुई थी। लेकिन एक बार फिर बीजेपी की बंगाल विजय का दावा यहां उन्होंने फिर दोहराया था।